हेलो, हाय, नमस्ते, आप सभी का स्वागत है on the let's crack UPSC CSE channel. मेरा नाम pratik nayak है और आज क्लास की शुरुआत एक सवाल से करना चाहता हूँ। सवाल मेरे बहुत सारे गोलू विद्यार्थी मुझे करते रहते हैं और सवाल ये है कि भारतीय इतिहास में बहुत सारे गवर्नर्स और वाइसरॉयस आते रहे हैं जिन्होंने भारत की जो एक फाउंडेशन है उसको क्रिएट करने में हेल्प की है, या कभी-कभी बातें उसके ऊपर ये भी होती है कि इन्होंने ही भारत को बनाया है। जैसे कि आप देखिए कि विलियम बेंटिक को लेके एक चर्चा हो रही होती है कि विलियम बेंटिक ही वो गवर्नर था जिसने भारत को अंधकारमय युग से एक प्रकाशमय युग की तरफ लेके गया। या वैसे कि आप देखिए तो हमें और भी गवर्नर्स और, और भी ऐसे ऑफिशियल्स के बारे में बताया जाता है कि जिनकी पॉलिसीज के कारण भारत के अंदर उदारवादी एक समाज का निर्माण हुआ। जैसे कि रिपन के लिए बोला गया है कि भाई रिपन के कार्यकाल के समय पे भारतीय इतिहास ने एक नई करवट ली और इसी के कारण भारत के आधुनिक राष्ट्रवाद की सर्जन किया गया। यानी कि कांग्रेस के ज्यादातर लीडर्स जो थे उनको रिपन के कार्यकाल में ही बहुत फ्रीडम मिली और इसके कारण रिपन के जाने के बाद तात्कालिक रूप में कांग्रेस की स्थापना की गई। तो इस प्रकार की उदारवादी इतिहास पढ़ने से क्या सच्ची में ब्रिटिश शासक और ब्रिटिश अधिकारी उदारवादी थे? इस दोहरे मापदंड को लेके आज के क्लास की शुरुआत करना चाहूंगा, क्योंकि भारतीय इतिहास में देखिए तो हमें एक लंबी सूची देखने को मिलेगी। जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत से विदाई ली, विदाई लेने का मतलब यह था कि जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत से हटाया जाता है आफ्टर द रिवोल्ट ऑफ 1857, उसके बाद तात्कालिक रूप में जब ब्रिटिश क्राउन या यानी कि ब्रिटेन के सत्ताधीशों ने भारत के ऊपर सत्ता हासिल की तो ऐसा माना गया और ऐसा बोला गया कि देखो भारतीय इतिहास के अंदर एक ऐसे शासक आएंगे, इन शासकों के समय के दौरान अब भारत के अंदर जो शासन व्यवस्था है बहुत अच्छी होगी। और इस बेसिस के रूप में कहा गया कि पुराने शासक जो थे बड़े बेकार थे। खैर पुराने शासकों के अंदर भी जिन्हें हम लोग गवर्नर जनरल्स के रूप में पहचानते थे, इन गवर्नर जनरल्स के ऊपर भी काफी सारी डिस्कशंस हुई, काफी सारी डिबेट्स हुई और उसमें कुछ-कुछ वाइसरॉयस या कुछ-कुछ गवर्नर जनरल्स यानी कि विलियम बेंटिक या कुछ-कुछ गवर्नर जनरल्स जैसे कि रिपन या कुछ-कुछ गवर्नर जनरल्स यानी कि डलहौजी जैसे लोगों के लिए कहा जाता है कि भाई इन्होंने भारतीय इतिहास को एक नई दिशा दी। इनफैक्ट डलहौजी के लिए एक डिबेट भी चली और डिबेट के अंदर ये बातें हुई कि ये डलहौजी था जिसने भारत को आधुनिक बनाया है। आज का पूरा session हम इसी मुद्दे के ऊपर चर्चा करेंगे, क्या सच्ची में डलहौजी आधुनिक भारत का निर्माता था?
मैं आपको ये क्यों कह रहा हूँ और इसकी चर्चा क्यों कर रहा हूँ, उसके पीछे के कारण है, और सबसे मुख्य कारण इसके पीछे कोई जुड़ा हुआ है तो वो यही है कि डलहौजी को लेके भारतीय इतिहास के अंदर काफी डिबेट भी चली है और ये डिबेट के ऊपर upsc के द्वारा सवाल भी पूछे गए हैं। ये सवाल 2013 की परीक्षा के अंदर आपको पूछा गया था और सीधे-सीधे तौर के ऊपर आपको बोला गया था कि डलहौजी भारतीय इतिहास के दृष्टिकोण से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शासक है और उसी ने ही आधुनिक भारत का निर्माण किया है। In many ways Lord Dalhousie was the founder of modern India and आपको इसको इलॉबरेट करना है। क्या इतिहास को देखने का यह दृष्टिकोण कितनी हद तक सही है? क्या भारतीय शासक के पॉइंट ऑफ व्यू से या भारत के ऊपर शासन करने वाले कोई व्यक्ति जिस तरह से भारत के अंदर उसने अपना दबदबा बनाया था, क्या उसको हम लोग ये मान सकते हैं कि आधुनिक भारत का निर्माता था? क्या इसको एक तरह से हम ये नहीं देख सकते कि इसने जो भारत का निर्माण किया उसमें सबसे बड़ा जो कॉलोनाइजेशन की प्रक्रिया चलती है, क्या उसकी उस दृष्टिकोण से लेके उसकी क्रिटिसिज्म नहीं हो सकती? तो हम लोग डिस्कस करेंगे इसके ऊपर कि डलहौजी का इंपॉर्टेंस क्या है, उसने क्यों भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से रिफॉर्म्स, सो कॉल्ड रिफॉर्म्स किए, और इस रिफॉर्म्स के आधारित काफी सारे ऑथर्स का और काफी सारे लेखकों का मानना है कि डलहौजी भारत के आधुनिक भारत का निर्माता था। खैर, इसकी शुरुआत करेंगे, पर शुरुआत करने से पहले मेरा नाम pratik nayak है। मैं अनअकैडमी के एप्लीकेशन के ऊपर ऑलमोस्ट चार साल से पढ़ा रहा हूँ। I teach history, art and culture in a very comprehensive way. In fact मेरी history की नई बैच अभी हमने पंद्रह जून को शुरू की है। अगर आप history के अंदर जुड़ना चाहते हो तो you are most welcome for my history optional classes. Daily ढाई घंटा महीने के, मैं कहूँगा ये हफ्ते के ऑलमोस्ट हम लोग पाँच से छह दिन पढ़ाई कर रहे हैं। I am also taking history GS classes. In fact if you are interested you can use this code P N live. अभी आज की तारीख के अंदर ये कोड यूज करने के ऊपर आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट है। We have started with a new batch called as the Aarambh batch for twenty twenty four and twenty twenty five. तो ये हमारी प्रॉमिस है आपको, अगर आप प्रीलिम्स क्लियर करोगे तो हम आपको मेंस और इंटरव्यू क्लियर करोगे या मेंस क्लियर करोगे तो इंटरव्यू तक की आपको फ्री की कंप्लीट guidance देंगे। और if you clear the interview तो हमारी तरफ से आपकी जो भी फीस है वो रिफंड की जाएगी। ये भी हमारी आपको एक प्रॉमिस है। अभी फिफ्टी परसेंट ऑफर चल रहा है, अभी लाभ उठा दीजिए। आपको मल्टीपल बैचेस मिलेगी, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगे, वन टू वन मेंबरशिप और बहुत सारा और भी लाभ मिलेगा। तो मोस्ट वेलकम है आपको ऑन द एप्लीकेशन। और बाकी तो मैं आपको यहाँ यूट्यूब के ऊपर तो मिलता ही रहूंगा। खैर, चलते हैं हमारे मुद्दे के ऊपर। और मुद्दे की बात ये थी कि क्या सच्ची में डलहौजी आधुनिक भारत का निर्माता है और किस कंटेक्स्ट के अंदर ये लिखा गया था, किस कंटेक्स्ट में ये बोला गया था, उसकी थोड़ी बहुत बातें करते हैं। अब दोस्तों, हमेशा याद रखना कि एक ऐसा व्यक्ति जो भारत के अंदर गवर्नर जनरल के रूप में जब अपॉइंट किया गया था, तब कंपनी के सामने कंटिन्यूअस रिबेलियंस चल रहे थे।
एक ऐसा व्यक्ति जिस दृष्टिकोण से देखा जाता है 1840 के दौर में जहां कंपनी को बहुत बड़ा आर्थिक नुकसान झेला जा रहा था। ये वो दौर था जब भारत के समाज के अंदर थोड़ी बहुत राजकीय चेतना जागृत हो चुकी थी और इस दौर के अंदर भारत के नक्शे को कंप्लीट करने का जो सपना है वो कहीं ना कहीं डलहौजी सार्थक करने में कोशिश करता है और ऑलमोस्ट मैं कहूंगा कि कामयाब भी हो गया था। इतिहास के दृष्टिकोण से देखा जा सकता है कि भारत के अंदर 1848 से लेके 1856 तक खाली आठ साल तक भारत के अंदर जो गवर्नर के रूप में जो व्यक्ति अपॉइंट किया गया, इसको काफी सारे ब्रिटिश ऑथर्स ये कहते हैं कि आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में था। खैर, ये सही है कि गलत है इसके ऊपर चर्चा करेंगे, पर थोड़ा बहुत आपको इसका बैकग्राउंड बताने की कोशिश करूंगा। ये दौर 1840 का था। 1840 के दौर में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन था। अभी ब्रिटिश सरकार यानी कि ब्रिटिश क्राउन का शासन नहीं आया था, पहली बात तो। दूसरी बात हमें देखने को मिलेगी कि 1840 के दौर के अंदर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को अफगानिस्तान के अंदर बहुत बड़ी मार झेलनी पड़ी थी। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं द फर्स्ट अफगान वॉर की। एक ऐसा दृष्टिकोण जहां ब्रिटिश को रशिया की बहुत डर लग रही थी और अफगानिस्तान के अंदर अगर रशियन साम्राज्य का दबदबा एस्टेब्लिश होता है तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश साम्राज्य का सबसे बड़ी कॉलोनी यानी कि भारत के ऊपर उनकी जो अस्तित्व है उसके ऊपर बहुत बड़ा खतरा हो सकता था। इसी के कारण लॉर्ड ऑकलैंड जो 1836 के अंदर अपॉइंट किया गया था गवर्नर के रूप में, उसको कहा जाता है कि तुम एग्रेसिव पॉलिसी यूज करो। खैर, ऑकलैंड को मार पड़ी। ऑकलैंड को मार पड़ने के कारण अफगानिस्तान का जो युद्ध है वो आगे के गवर्नर ने कंक्लूड किया, जिनका नाम था लॉर्ड एलनबेरो। एलनबेरो जैसे तैसे करके अफगानिस्तान के युद्ध को खत्म करते हैं और उसके बाद बातें आगे चलती है। एलनबेरो के बाद तात्कालिक रूप में हार्डिंग की अपॉइंटमेंट हुई। वही हार्डिंग जिसके समय के दौरान पंजाब के अंदर भी बहुत ही चक्रव्यूह क्रिएट किया गया और पंजाब के अंदर भी पहला युद्ध खत्म हुआ। इसके कार्यकाल के समय पे ही हमें देखने को मिला जस्ट कि सिंध का भी एनेक्सेशन हो गया था 1843 में। और 1848 तक आते आते जब डलहौजी की अपॉइंटमेंट हुई तो डलहौजी देख रहा है कि भारत का नक्शा पूरी तरह से बेर विखेर है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के आर्थिक इंटरेस्ट यानी कि इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो है वो फुलफिल नहीं हो पा रहे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो कंसोलिडेशन और एक्सपांशन का जो पूरा प्लान था, जिसमें पॉलिटिकल एक्सपांशन का एक बहुत बड़ा फैक्टर है, वो भी पूर्ण रूप से कंप्लीट नहीं हो पा रहा था। एक ऐसा नौजवान जो सबसे यंगेस्ट एज के अंदर गवर्नर बना था। ऐसा कहा जाता है कि 35 साल या 36 साल की उम्र थी उनकी जब डलहौजी को बोला जाता है कि you take charge of India and you please make sure कि आप ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत के अंदर पैरामाउंटसी एस्टेब्लिश करने में मदद कीजिए। और जो पैरामाउंटसी का सपना भारत के अंदर वेलेस्ली ने रचा था और वेलेस्ली के बाद वी विल सी कि लॉर्ड हेस्टिंग्स ने खत्म किया था, इस पैरामाउंटसी को आगे चलाते हुए आप भारत के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर एक ऐसा दबदबा एस्टेब्लिश करिए कि जिसे भारत के इतिहास में कोई भी गवर्नर हासिल ना कर पाया हो।
डलहौजी को बहुत क्लियर कट आदेश थे अपने एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, और दूसरी बहुत ही यंग एज के अंदर जब गवर्नर के रूप में उनकी अपॉइंटमेंट हुई तो उसको बहुत ही पिक्चर क्लियर हो गया था कि मुझे क्या करना है भारत को लेके। भारतीय शासन व्यवस्था के तहत अगर आप देखिए कि ब्रिटिश ने जो अपनी सर्वोच्चता हासिल की है, जिसे हम लोग पैरामाउंसी कहते हैं, जहां ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के प्रिंसली स्टेट्स को जिस तरह से अपने दबदबे में लिया था, ये पैरामाउंसी एस्टेब्लिश करने के पीछे ईस्ट इंडिया कंपनी ने इनडायरेक्ट टूल्स का बहुत यूज किया। इनडायरेक्ट टूल्स का मतलब ये था कि भारत के रजवाड़ों को अपने ताबे में ले लो by doing some kind of treaties called a subsidiary alliance. Dalhousie को लग रहा था कि ये जो सब्सिडरी अलायंस जैसी ट्रीटीज है, इनका मैं क्या करूंगा, मुझे इनडायरेक्ट कंट्रोल में लेने की आवश्यकता ही नहीं है। ब्रिटिश साम्राज्य को जिस तरह से आज के तारीख में आवश्यकता है, उसमें डायरेक्ट कंक्वेस्ट की ही आवश्यकता है, और डायरेक्ट कॉन्क्वेस्ट भारत के अंदर मैं जिस तरह से एस्टेब्लिश करूं उतना कम है, क्योंकि ये करने से ही भारत के अंदर ब्रिटिश साम्राज्य का जो, जो एक कहूंगा कि एम्पायर है वो बुलंदी के ऊपर जाएगा, और ब्रिटिश इंटरेस्ट खास करके पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक इंटरेस्ट को यहाँ कैसे भी करके उसको हासिल किया जाएगा। इस दृष्टिकोण से डलहौजी ब्रिटिश की पहले की पॉलिसीज, खास करके वेलेस्ली और हेस्टिंग के समय की पॉलिसीज, जहां इनडायरेक्ट कंक्वेस्ट की कोशिश की जाती है, जहां सब्सिडरी अलायंस जैसे टूल्स की कोशिश की जाती है, डलहौजी कहता है कि मुझे एक ही चीज करनी है, वो है direct conquest of the East India Company. Direct conquest का मतलब ये था कि ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के रजवाड़ों को पूरे नक्शे से ही गायब कर दे, और गायब करने के बाद उनका साम्राज्य का जो नक्शा है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साम्राज्य के नक्शे के अंदर पूरी तरह से अल्टीमेटली मर्ज कर दे। इस आधार के ऊपर जो व्यक्ति 35 साल की उम्र के ऊपर गवर्नर बनता है, उसका सपना तो आप देखिए कि कितना बड़ा होगा। डलहौजी पहले ही मकसद के साथ भारत के अंदर आया था और उसको पता था कि भारत के अंदर जितने भी रजवाड़े हैं, इन रजवाड़ों को खत्म करना है। सवाल यह था कि ये रजवाड़ों को कैसे खत्म करेगा, क्योंकि भारत के अंदर ये जो प्रिंसली स्टेट थे इतनी जल्दी उसकी बात मानने वाले तो थे नहीं। डलहौजी को ये चीज पता थी कि ये रजवाड़े जो मेरे अंडर में ऑलरेडी आ चुके हैं, जिनको मैं चाहूं तो खत्म कर सकता हूं, पर इतनी जल्दी खत्म करने में दिक्कत भी आएगी ना। पर डलहौजी डलहौजी था, उसको पता था कि मुझे भारत का एक नक्शा क्रिएट करना है, मुझे ईस्ट इंडिया कंपनी का ऐसा एम्पायर क्रिएट करना है, ये एम्पायर के थ्रू एक ऐसा मैप बनाना है जो भारतीय इतिहास में और कंपनी के इतिहास में कोई भी व्यक्ति अचीव ना कर सका हो। भारतीय इतिहास में और कंपनी के इतिहास में कोई भी व्यक्ति अचीव ना कर सका हो। इस नक्शे बनाने की जो धुन सवार थी डलहौजी को, इस नक्शे बनाने की जो धुन सवार थी डलहौजी को, इसी के कारण डलहौजी ने अलग-अलग प्रकार के साधनों का उपयोग किया।
इस साधन के दृष्टिकोण से देखोगे तो डलहौजी ने बहुत सारे युद्ध किए और युद्ध करने के बाद भारत के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर बहुत सारे साम्राज्यों का मर्जर किया गया। यही डलहौजी पीस का टाइम का उपयोग करते हुए भारत के शासकों के ऊपर अलग अलग प्रकार के, मैं कहूँगा कि एक्विजिशंस करता है और एक्विजिशंस करने के बाद भी वी विल सी कि उनका एनेक्सेशन करेगा। जैसे कि एक राजा को कहा गया कि तुम अपने शासन को अच्छी तरह से नहीं चला पा रहे हो और तुम हमारे शासन को अच्छी तरह से नहीं चला पा रहे हो तो तुम्हें शासक के रूप में बैठने का कोई अधिकार नहीं है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसे राज्य की जिसका नाम था अवध। अवध नामक स्टेट जो कंपनी का ऑलरेडी साथी बन चुका था। बैटल ऑफ बक्सर जब 1764 में हुई, उसके बाद तो पिक्चर क्लियर हो चुका था कि जो इलाहाबाद की संधि हुई अवध के राजा शुजाउद्दौला के बाद, उनके बाद उनकी कोई ऑटोनॉमी बची नहीं थी। ये अवध के ऊपर 1800 तक आते आते वेलेस्ली ने एक और सब्सिडरी लैंड्स की ट्रीटी भी थोपी और कहा कि तुम्हारी ऑपरेशनल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक ऑटोनॉमी भी हम ले लेंगे। इस राज्य जिसका कोई नक्शे के ऊपर खाली वजूद है, बाकी राजकीय और आर्थिक रूप से कोई वजूद नहीं है, उसके राज्य के राजा के ऊपर आरोप लगाया गया डलहौजी के द्वारा 1856 के अंदर, और अवध के राजा को कहा जाता है वाजिद अली शाह को कि राजा तुम अपने स्टेट को अच्छी तरह से नहीं चला पा रहे हो, बिकॉज तुम अपने स्टेट को अच्छी तरह से नहीं चला पा रहे हो तो तुम्हारा कोई आधार नहीं बनता है, तुम शासन को चलाओ, तुम्हें हटा दिया जाता है। 1856 के अंदर अवध का एनेक्सेशन मिस गवर्नेंस के रूप में करके डलहौजी ने वो राज्य का एनेक्सेशन किया और ब्रिटिश साम्राज्य के अंदर जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनके अंदर का नक्शा मिटा दिया और ब्रिटिश साम्राज्य का नक्शा बनाया। वही ब्रिटिश साम्राज्य का नक्शा जो कुछ कुछ आज के भारत की तरह भी कभी-कभी दिख जाता है। तो डलहौजी को आधुनिक भारत के निर्माताओं के द्वारा गुणगान गाए गए कि देखो भाई साहब, डलहौजी ने भारत का नक्शा तैयार किया है। नक्शा किस आधार के ऊपर तैयार किया बाबू? नक्शा उस आधार के ऊपर तैयार किया गया कि एक ऑलरेडी अबला स्टेट जिसका कोई बल ही नहीं था, एक ऐसा राज्य जिसके पास पैसे नहीं थे, ना ही कोई संशोधन का स्रोत था जहाँ से वो अपनी इकोनॉमी पॉलिटिक्स सिस्टम को चला पाए, उस राजा के ऊपर आरोप लगाया कि तुम मिसगवर्नेंस कर रहे हो। उस राजा के ऊपर यह कहा गया कि तुम्हें चलाना नहीं आता है। अरे भाई, राजा की सत्ता ही ले ली है और उसको कहा गया है कि तुम्हें चुपचाप बैठना है, तो क्या करेगा? इस अवध नाम के राज्य को एनेक्स करने के लिए फेक रिपोर्ट बनाना और कहना कि यहाँ पे मिसगवर्नेंस है। अवध के एनेक्सेशन के लिए दो रिपोर्ट तैयार किए गए गलत तरह से। एक रिपोर्ट आप देखोगे तो हमें देखने को मिलता है कर्नल स्लीमैन के द्वारा। ये वही स्लीमैन है जिसने विलियम बेंटिक की मदद की थी भारत के अंदर ठगी सिस्टम अपॉइंट और अबोलिश करने के लिए। स्लीमैन नाम के एक अधिकारी को डलहौजी ने भेजा अवध के अंदर और कहा कि मेरे लिए रिपोर्ट तैयार करके दो और रिपोर्ट के अंदर लिखो कि अवध के अंदर मिस गवर्नेंस चल रहा है।
लिखो कि वहां का राजा अच्छी तरह से शासन नहीं चला पा रहा है, लिखो कि वहां की प्रशासनिक व्यवस्था खड्डे में गई है और इस दृष्टिकोण से ईस्ट इंडिया कंपनी के पास एक वाजिब रीजन है कि इस राज्य का एनेक्सेशन कर दिया जाए। और परिणाम हमें यह देखने को मिला कि स्लीमैन ने बहुत सारी चीजें लिखी कि यहाँ करप्शन चल रहा है, यहाँ मिस एडमिनिस्ट्रेशन है, यहाँ अच्छी शासन व्यवस्था नहीं चल रही है, इसको बदलाव लाने की आवश्यकता है। पर स्लीमैन मन का बड़ा सच्चा था, उसने कहा कि बाकी सब ठीक है पर अवध को एनेक्स करने की आवश्यकता नहीं है। डलहौजी का ईगो हर्ट हो गया कि मेरे द्वारा भेजा गया अधिकारी जिसको मैं तनख्वाह दे रहा हूं as governor general of India, जिसको मैंने अपॉइंट किया है और स्पेसिफिकली इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि मुझे आप लिख के दो कि भारत के अंदर इस राज्य का एनेक्सेशन करना, मना कर दिया गया। तात्कालीन प्रभाव से स्लीमैन को हटा के डलहौजी एक और व्यक्ति को भेजता है जिसका नाम था जेम्स आउट्रम। ये आउट्रम वही व्यक्ति है जो एक समय के दौरान सिंध के एनेक्सेशन का विरोध कर रहा था। ये वही व्यक्ति है जिसको 1843 के दौरान में लॉर्ड हार्डिंग का एडमिनिस्ट्रेशन जब भारत के ऊपर चल रहा था, एलन बेरो का एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा था, नॉट हार्डिंग, एलन बेरो के एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान इस व्यक्ति को कहा जाता है कि तुम सिंध के एनेक्सेशन के लिए तैयारी करो और कागज लिख के दो सो that हम यहाँ पे करेक्टिव एक्शन ले पाए। ये व्यक्ति ने उस दौर में मना कर दिया था, कहा था कि this is not practically possible and this is inhuman to annex the Sindh. वही व्यक्ति अवध के राजा के ऊपर आरोप लगाता है और रिपोर्ट तैयार करके कह रहा है कि इस राज्य का एनेक्सेशन हो जाना चाहिए क्योंकि यहाँ पे राजा को प्रशासन चलाना नहीं आता। छल कपट से किया गया कोई भी राज्य का विलय क्या आधुनिक भारत के साथ जुड़ सकता है? हम कहते हैं कि भी भारत एक ऐसा प्रदेश है जो लोकशाही से बना हुआ है, जो कंसेंट के साथ बन के आया था। रजवाड़ों ने अपनी मर्जी से भारत के अंदर अपने राज्यों का विलय किया था। वल्लभ भाई पटेल ने नो डाउट अपना बहुत ही बड़ा पॉलिटिकल रोल प्ले किया है, पर रजवाड़ों को समझाया गया था और डेमोक्रेटिकली और कंसेंट के साथ भारत का एक, मैं कहूंगा कि इंटीग्रेशन हुआ है। क्या डलहौजी ने इस तरह से भारत का नक्शा बनाया कभी? कतई नहीं दोस्तों, कतई नहीं। तो क्या इस दृष्टिकोण से कोई ये कहेगा कि Dalhousie is known as the maker of modern India? मैं तो नहीं मानता। किस दृष्टिकोण से आप ये कहते हो जनाब कि इस व्यक्ति ने आधुनिक भारत के निर्माण, आधुनिक भारत का निर्माण ही एक तरह से मैं कहूंगा कि लोकशाही आधारित मूल्यों के ऊपर हुआ है। The foundation of modern India is based on the ideals of democracy and consent. The princely states were given a consent and they had, uh, I would say, voluntarily given their options of joining India. Yes, yes, they were absolutely, uh, not under any pressure and they were respected in very dignified way. They, they, they integrated with the Indian Union.
क्या डलहौजी ने इस तरह से भारत के रजवाड़ों का विलय करवाया था? बिल्कुल नहीं। अवध का रजवाड़ा का वर्जर ये दर्शा रहा है कि वो आधुनिकता से बहुत ही कदम आगे था। इनफैक्ट अवध के एनेक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो मैं ये कहूँगा कि डलहौजी की एनेक्सेशन की पॉलिसी आधुनिकता के साथ नहीं पर साम्राज्यवादी थी, और साम्राज्यवाद कभी भी आधुनिकता के साथ नहीं जुड़ सकता। आधुनिकता एक ऐसा दौर है जहाँ इंडिविजुअल राइट्स, डिग्निटी और कंसेंट के साथ समाज को गवर्न किया गया है और समाज चला है। ये दौर को हम कभी भी आधुनिकता के साथ नहीं जोड़ सकते और अवध इसका सबसे प्राइम एग्जाम्पल है। खैर, डलहौजी ने इसके बाद भी अपने कांड रोके नहीं, कुछ राज्यों के ऊपर मिस गवर्नेंस का आरोप लगाया, कुछ राज्यों के ऊपर एक पॉलिसी लागू की जिसका नाम था doctrine of lapse, और कहा गया कि भाई डलहौजी के द्वारा कि भाई तुम्हारे राज्य के अंदर कोई बायोलॉजिकल सक्सेसर नहीं है, और बिकॉज तुम्हारे राज्य के अंदर कोई बायोलॉजिकल सक्सेसर नहीं है तो ये मेरा कर्तव्य है कि मैं तुम्हारे राज्य का एनेक्सेशन कर दूँ। आप समझने की कोशिश करिए कि ये किस बात की लॉजिक है। ऐसा रजवाड़ा जिसके पास जैविक संतान नहीं है, तो कोई दत्तक लिए हुए बालक से राजा को कोई दिक्कत नहीं है, तो तुम्हें किस बात की दिक्कत है? डलहौजी कहता है कि मैं तो शांतिप्रिय रूप से इन राज्यों का एनेक्सेशन कर रहा हूँ, पर तुम क्यों कर रहे हो? तुम्हारे पास कोई नैतिकता का कोई आधार है कि इस राज्य का एनेक्सेशन कर दिया? राजा के पास कोई संतान नहीं है, राजा के पास अपने खून का संतान नहीं है, उनका कोई जैविक बायोलॉजिकल सक्सेसर नहीं है, ये अपेरेंट नहीं है। उसका मतलब ये थोड़ी है कि तुम दत्तक लिए हुए व्यक्ति को, एडोप्टेड चाइल्ड को या एडोप्टेड इंडिविजुअल को कभी भी आप अलाउ ही नहीं करोगे, और तुम ये कहोगे कि एडॉप्शन किया हुआ कोई भी राजा या एडॉप्शन किया हुआ कोई भी व्यक्ति राजा के रूप में मैं अपॉइंट नहीं करने दूँगा। क्या ये आधुनिकता की निशानी है तुम्हारी? क्या तुम ये कहते हो कि भाई एक व्यक्ति जिसके पास कोई संतान नहीं है और संतान नहीं होने के कारण वो व्यक्ति अपनी राजाशाही के अंदर अपना वंश आगे चलाने की कोशिश कर रहा है और उसको समाज से कोई दिक्कत नहीं है, उसको अपनी फैमिली से कोई दिक्कत नहीं है, तुम कह रहे हो कि तुम अलाउ नहीं करोगे उसे? तुम इसे आधुनिकता के साथ जोड़ोगे और तुम ये कहोगे कि भाई चलो तुमने राजाशाहियों को तो मिटा दिया, पर तुमने आगे क्या वहाँ लोकशाही लाई? You remove the monarchies from power and you say that you are modernistic in your actions, you are modernistic in your thoughts, you are modernistic in your ideals. Did you brought any kind of political and democratic reforms by annexing the princely state in the country? No, my friend, Dalhousie never did that.
डलहौजी ने इनमें से कोई भी प्रकार की कार्य नहीं किए, जहाँ रजवाड़ों के अंदर से जब हम लोग देखते हैं और इन दृष्टिकोण से जब हम लोग देखते हैं जहाँ डलहौजी इनका अनेक्स कर रहा है। आप देखिए सतारा जैसे रजवाड़े के साथ क्या हुआ, आप देखिए अवध के अंदर तो इसने ये पीस का आधार बनाया, उसने आप समझने की कोशिश करोगे नागपुर जैसे रजवाड़े के साथ क्या हुआ, आप देखिए झांसी जैसे रजवाड़े के साथ क्या किया गया। रानी झांसी ने लेटर लिखा था इनको, कहा था कि भाई देखो हमारे और जो हमारे फैमिली मेंबर्स में से गंगाधर राव है और दामोदर राव को हम चाहते हैं कि भाई वो शासक के रूप में चले, आप कौन होते हो बीच में आने वाले। डलहौजी ने कहा कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं तो यही चाहूंगा कि इन स्टेट का एनेक्सेशन हो जाए। और इन सब के कारण डलहौजी कहता है कि मैं तो पीस के दौरान एनेक्सेशन कर रहा हूं, तुमने भारत के कितने सारे रजवाड़ों को खत्म कर दिया, तुमने उनके अस्तित्व को मिटा दिया, तुमने उनके साथ उनके जो लोग थे उनको भी मिटा दिया। क्योंकि भारत में खाली राजा राजा के रूप में नहीं था, वो प्रजा के कल्याण का भी काम करता था ना। The king was also working for the welfare of the masses. So by annexing a certain state, just because you will not allow adopted child coming to power, आप ये कहोगे कि एडॉप्शन को मैं अलाउ नहीं करता हूं, मेरे वैल्यूज के अगेंस्ट में चलता है, कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन के वैल्यूज में चलता है, या आप ये कहोगे कि तुम एक साम्राज्य बनाने आए थे इंपीरियलिस्टिक वन, और इसके कारण तुम एनेक्स करोगे, ये कहाँ का लॉजिक है दोस्तों? मैं पूछता हूं कि ये कहाँ का लॉजिक है? तो डलहौजी के प्रशासन की जब हम लोग बात करेंगे, when we'll be talking about the administration of Dalhousie, हमें जरूर से एक चीज बड़ी देखने को मिलती है कि डलहौजी ने भारत के बहुत रजवाड़ों का एनेक्सेशन कर दिया। इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसके पहले भी ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर काफी बार मुद्दे उठे थे कि भारत के रजवाड़ों के अंदर एडॉप्शन अलाउ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ज्यादातर मुद्दों के अंदर कंपनी के कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और कंपनी के जितने भी हुक्मरान थे उन्होंने बहुत क्लियर कट कहा था कि हम ये सोशल कस्टम्स के अंदर इंटरफियर नहीं करेंगे। डलहौजी भारत के रीत रिवाजों के ऊपर इंटरफियर करके ये कह रहा था कि मैं वो राजाशाही को खत्म कर दूंगा। तुमने राजाशाही को तो खत्म कर दिया क्योंकि तुमने अडॉप्टेड व्यक्ति को राजा के रूप में अलाउ नहीं किया, पर उसके बाद भी तुम वहां कहीं पे लोकशाही नहीं लेके आए, तुमने वहां पे भी अपना ही साम्राज्यवादी चेहरा जो है वो प्रकाशित किया है। अगर तुम इस प्रकार का साम्राज्यवादी चेहरा प्रकाशित करते हो तो क्या मैं ये कहूंगा कि आप आधुनिक भारत के निर्माता थे? आधुनिक भारत एक ऐसा भारत है जिसने रजवाड़ों का विलय करवाया तो उनको कॉम्पनसेशन दिया।
जी हाँ, आपको ना पता हो तो मैं बता देता हूँ। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत के अंदर संवैधानिक रूप से एक गारंटी डलवाई थी टू द princely states और कहा कि राजा आप जिस चीजों का सरेंडरिंग कर रहे हो भारत सरकार के लिए, है ना, वो अपना पूरा राज्य छोड़ रहे थे, अपनी रेवेन्यू छोड़ रहे थे, अपनी सत्ता छोड़ रहे थे। तो पटेल ने कहा कि I am a man of my words, मैं आपकी ये जो सेक्रीफाइस है for the welfare of the people and overall for the future of India, कभी भी मैं आपको इस तरह से नहीं देखूँगा कि आपने ऐसे ही बहुत बड़ा दान दे दिया। I will also give you back something in return and I make sure कि I compensate you whatever monetary loss that you have accrued. Political rights तो मैं वापस नहीं दे सकता। पटेल क्या कहते हैं रजवाड़ों को? इसको कहते हैं आधुनिकता, इसको कहते हैं रिस्पेक्टेबल वे के अंदर और डिग्निफाइड वे के अंदर सिस्टम को सेट करना और उसके बाद इंटीग्रेशन और मर्जर करना। ऐसा नहीं कि युद्ध कर दिया, ऐसा नहीं कि आधार बना दिया कि तुम्हारे पास कोई संतान नहीं है तुम्हारे राज्य का एनेक्सेशन कर दूँगा। ये कहाँ का लॉजिक है? ये कहाँ का लॉजिक है? कितने राज्यों के साथ ये किया गया है? भगत नाम का एक स्टेट था, उदयपुर करके एक सेंट्रल इंडिया में स्टेट था, उदयपुर राजस्थान नहीं सेंट्रल इंडिया वाला। आपको रजवाड़ा देखने को मिलेगा संबलपुर, झांसी का, नागपुर का, सतारा का असर। ओके, कितने रजवाड़ों के ऊपर इन्होंने doctrine of lapse लागू किए। आयरनी की बात यह है कि doctrine of lapse यानी कि चूक के सिद्धांत जब डलहौजी ने लागू किए तो उसके बाद कुछ कुछ मैटर्स तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स से चली गई और राजे रजवाड़ों ने कंप्लेन कर दी डलहौजी के साथ कि भाई ये जो व्यक्ति है, ये व्यक्ति की हरकतें ठीक नहीं लग रही है और इसके द्वारा जो भी कार्य किया जा रहा है उसके ऊपर तात्कालिक रूप में उसको स्टॉप करना चाहिए। और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने डलहौजी के कुछ कुछ एक्शंस को तो कैंसिल किया, उसको अबॉलिश किया गया कि ये नहीं हो सकता। तो आप समझिए कि डलहौजी इस प्रकार का साम्राज्यवादी व्यक्ति था जिसके थ्रू हमें ये देखने को मिल रहा है कि उसने पूर्ण रूप से भारत में कंपनी का साम्राज्य बनाया। उसमें आधुनिक भारत का निर्माण कहाँ हो रहा था दोस्तों? मुझे तो कहीं नहीं दिख रहा है आधुनिक भारत का निर्माण। ये डलहौजी युद्ध करता है, तुम आधुनिकता की तरफ भारत को लेके जा रहे थे और तुमने युद्ध किए, वैसे राज्यों के साथ युद्ध किया जो ऑलरेडी मरा परवरा है। पंजाब के साथ 1848 से लेके 1849 तक आपने सेकेंड एंग्लो सिख वॉर की और आप ये कह रहे थे कि देखो मैंने पंजाब का एनेक्सेशन कर दिया। साहब पंजाब का एनेक्सेशन तो उस दिन हो गया था जिस दिन महाराजा रंजीत सिंह का मृत्यु हो गया।
पंजाब के अंदर पॉलिटिकल यूनिटी खत्म हो चुकी थी, मिसल्स के बीच में संघर्ष चल रहा है, किंग मेकर्स का रोल प्ले चल गया था। अबला राज्य को एनेक्स करके आपने क्या उस, उसका बहुत झंडा उखाड़ दिया सर। इनफैक्ट पंजाब राज्य के एनेक्सेशन को लेके आपकी ही सरकार के अंदर के और ब्रिटेन के अंदर बैठे हुक्मरान आपकी ही क्रिटिसिज्म कर रहे थे और वो कह रहे थे एक तरह से कि you have no justification to annex Punjab. वहाँ महाराजा दलीप सिंह जैसे दलीप सिंह बैठे हुए थे जो ऑलरेडी माइनर के रूप में थे, और तुम्हारा ही एक ब्रिटिश रेसिडेंट उनके कोर्ट के अंदर बैठा हुआ है लॉरेंस, और वही सरकार को चला रहा था। पंजाब के ऊपर ऑलरेडी फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर हो चुकी थी 1844 से 46 के बीच में, और इस वॉर में पंजाब ऑलरेडी हार चुका था। तो हारे हुए राज्य को हरा के या हारे हुए राज्य को खत्म करके आप क्या प्रूव करके गए? क्या इसको आधुनिकता कहेंगे? या यहाँ के अंदर जो प्लंडरिंग हुआ, कोहिनूर से लेके पंजाब का जो ज्वेल था, और कोहिनूर से लेके पंजाब के अंदर की जो मैं कहूँगा कि पूरी वेल्थ थी, वो कहाँ चली गई? One of the most fertile and the revenue rich state of the country, इसके अंदर जो प्रकार का ड्रेन गया वो कहाँ चला गया? आपके ही कार्यकाल में गया था lord dalhousie, जिसको लेके बातें चलती रहती है कि आधुनिक भारत का निर्माता था। ये सवाल upsc ने पूछा है बाय द वे कि Dalhousie was called as the maker of modern India. एक दृष्टिकोण है, उसके ऊपर तो बहुत चर्चा हुई है, आज दूसरे दृष्टिकोण की बात हो रही है। I am not talking about the other way around, मैं उसी ही पॉइंट को नेगेटिव वे में कैसे पेश किया जा सकता है वो बता रहा हूँ, क्योंकि ब्यूरोक्रेटिक पॉइंट ऑफ व्यू से या overall Indic point of view से सोचेंगे तो ये वही लोग हैं जिसने भारत का शोषण किया और भारत को खत्म किया था। इसको जरूरत क्या थी? इसके लिए बहुत सारे ऑथर्स लिखते हैं कि this was a violent breach of trust, कि आपने जो किया है, आपने जो पंजाब के ऊपर किया है उसकी आवश्यकता ही नहीं थी कहीं पे। There was no need of doing this. What was the need of annexing Punjab when already the state has been run by Lawrence, John Lawrence, the resident of Punjab? The Dalip Singh, the Maharaja of Punjab, was already a minor who would have revolted against you. Punjab was already dependent. You were getting revenues out of it. So by suppressing a weak state and by annexing it as a part of British Empire, you feel that you have created a modern India or a map of modern India.
modern India या आधुनिकता के साथ जुड़ने वाला कोई भी एक्शन तुम्हारे एक्शंस में तो दिख ही नहीं रहा है। चलो तुम छोड़ दो पंजाब को, तो पंजाब को तो छोड़ दो, तुमने युद्ध कर दिया सेकंड एंग्लो पंजाब वॉर। तुमने बर्मा के साथ क्या किया? वो बर्मा जिसको पेगू के रूप में, लोअर बर्मा के रूप में पहचानते हैं, उसके साथ आपने 1852 में लड़ाई कर दी। क्या जरूरत थी लड़ाई करने की? बर्मा का आधा हिस्सा तो ऑलरेडी आपने 1826 के अंदर यांडाबू की ट्रीटी के बाद अपने हाथ में ही ले लेके रखा था। After the treaty of Yandabo, the region of Arakan, that is Rakhine, the region of Tenasserim was already under the occupation of the British East India Company. तो आपको क्या ऐसी आवश्यकता हो गई थी कि आप बर्मा के साथ युद्ध करके उसका आधा हिस्सा और ले ले? वो बर्मा जिसके साथ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के इकोनॉमिक इंटरेस्ट जुड़े हुए थे, इसके लिए? या आप ये कह रहे हो कि ये हमारी पॉलिसी का भाग था इसके लिए? बर्मा के साथ युद्ध करके उसका आधा हिस्से का एनेक्सेशन भारत के साथ करना क्या आधुनिक भारत के निर्माण के रूप में कही जाएगी? तो आप समझने की कोशिश करिए कि कहीं ना कहीं डलहौजी के साम्राज्यवादी चेहरे की ये पहचान थी, इसमें कहीं आधुनिक भारत का निर्माण नहीं हो रहा था। इस आधुनिक भारत के साथ डलहौजी ने एक और युद्ध किया जिसे सिक्किम के युद्ध में पहचानते हैं, और सिक्किम के राजा के ऊपर आरोप लगा दिया गया और कहा गया कि तुम ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के डॉक्टर्स को परेशान कर रहे हो। आधार तो देखिए सिक्किम के विलय का। In 1850 there was a complaint which was raised by British doctors who were actually going from the region of Sikkim. और इनके ऊपर कहा गया कि भाई सिक्किम के राजा ने इनको परेशान किया, डलहौजी बोलता है अनेक्स कर दूंगा तुम्हें। अब गुंडाई करनी है तो बड़े राज्यों के साथ करो, गुंडाई करनी है तुम्हें अपनी दादागिरी दिखानी थी तो तुम ऐसा कुछ करते कि तुम रशिया के साथ भिड़ जाते, तुम भिड़ते उस दौरान बड़े साम्राज्यवादी ताकत फ्रांस के साथ, जर्मन्स के साथ, खैर जर्मन्स तो बने ही नहीं थे। तुम ऐसे छोटे छोटे राज्यों को भारत के अंदर विलय करके आप ये कह रहे हो मैं आधुनिक भारत का निर्माता हूं, या इसको कुछ हिस्टोरियंस आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में पहचानते हैं, तो ये कहाँ का लेना देना था? आप समझने की कोशिश करिए कि इन मुद्दों को लेके क्या आपको लग रहा है कि डलहौजी के समय पे जितने भी युद्ध किए क्या आधुनिकता की निशानी के समान थे सर? बर्मा के साथ युद्ध करके उनका एक विस्तार कब्जे करना।
सिक्किम का पूरे का पूरा एनेक्सेशन कर देना, पंजाब का एनेक्सेशन कर देना, ऐसा पंजाब जो ऑलरेडी आपका साथी बन चुका है और आपके अंडर में आ चुका है, उसको एनेक्स करके आप क्या कहोगे और आप क्या अचीव करोगे सबके? और इस आधार के ऊपर आपने ज्यादातर राज्यों को अपने ताबे में लिया और एक नक्शा तैयार कर दिया और कहा कि भाई देखो, मैं तो मेकर ऑफ modern India के रूप में पहचाना चाहिए। क्या आपको लग रहा है कि डलहौजी की एक भी action maker of modern India के रूप में जस्टिफाई करती है सर? इस चीजों को आप समझिए कि अवध जैसे राज्य जो ऑलरेडी कमजोर है, वो अवध जैसे राज्य को आपने एनेक्स करके ये बताने की कोशिश की कि भाई इनका राजा मिसगवर्न कर रहा है, इसको चलाना नहीं आता और इसके लिए मैं इस स्टेट का एनेक्सेशन कर रहा हूँ। ये कहाँ का लॉजिक है दोस्त? तो पहला पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम लोग इसके पॉलिटिकल एक्शंस को देखते हैं तो इसके पॉलिटिकल एक्शंस के अंदर कोई आधुनिकता नहीं दिखती है, और इसके पॉलिटिकल एक्शंस के अंदर अगर कोई आधुनिकता नहीं दिखती है तो क्या इसको मेकर ऑफ modern India खाली एक नक्शे के दृष्टिकोण से बनाया गया है तो हम ये मानेंगे? नक्शा जो बलजबरी पूर्वक कंपल्शन में बनाया गया है, ऐसे भी नहीं बनाया गया है, it was made by compulsion. तो ये जो नक्शा भारत में अंदर ऑलमोस्ट 1860 का मैप है, british india का मैप है, जस्ट फॉर द रिप्रेजेंटेशन, इस नक्शे के अंदर हमें ऐसा तो कुछ नहीं दिख रहा है जहां वी विल सी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के एम्बिशंस और इंपीरियल एम्बिशंस ना दर्शा। तो मेरा ये मानना है कि डलहौजी की जो भी एक्शंस थी वो आधुनिकता के साथ नहीं जुड़ी हुई थी, बट इसकी एक्शंस इंपीरियलिज्म के साथ जुड़ी हुई थी। तो पहली चीज हमें समझ में आ रही है कि इस आधार के ऊपर डलहौजी को आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में कंसीडर करना एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक होगा, लैकुने होगा। खैर, और भी चीजों के ऊपर डिस्कस करते हैं डलहौजी के बारे में, और इसके बारे में और जो मुद्दे हैं वो मुद्दे हैं mainly with respect to administration. अब बहुत लोग एडमिनिस्ट्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मानते हैं कि आज की भारत के अंदर जो पॉलिटिकल सिस्टम चल रही है उसमें कहीं ना कहीं डलहौजी का एक योगदान है। अब इस सिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से समझने की कोशिश ये करनी है कि क्या एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से डलहौजी ने आधुनिक भारत का निर्माण किया था। तो डलहौजी के कार्यकाल के अंदर यह कहा गया कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी कोई भी टेरिटरी को न्यूली एनेक्स करती थी, न्यूली एनेक्स का मतलब है कि नए नए उनका विलय किया गया है, तो इस टेरिटरी के ऊपर की पॉलिटिकल सिस्टम क्या होनी चाहिए, क्योंकि राजा तो वहाँ का खत्म हो गया है। तो इस बेसिस के रूप में डलहौजी ने, being the governor general of India, he made sure कि he appointed the positions of lieutenant governor, and by appointing, sorry, chief commissioners, by appointing the position of chief commissioners, Dalhousie said कि मैं सीधा ये पॉलिटिकल सिस्टम को अपने अंडर में लेके आ गया और नए नए नियुक्त विस्तारों के अंदर मैंने जो आयुक्तों की अपॉइंटमेंट की, ये आयुक्तों की अपॉइंटमेंट मेरे लिए एक बड़ा फायदेकारक स्टेप रहा। और लोग कहते हैं कि this is similar to the union territories of this country. अब हमें आज के यूनियन टेरिटरीज के साथ इसको नहीं जोड़ना है, याद रखना। उसके पीछे का कारण है डलहौजी जिस प्रकार की ये चीफ कमिश्नर की प्रोविंसेस बना के आया, ये प्रोविंसेस बनाने का इंटेंशन उसकी इंपीरियल थॉट को दर्शाता है और उसकी सेंट्रलाइजेशन की टेंडेंसीज को दर्शाता है। डलहौजी के समय पे सिंध से लेके पंजाब से लेके और भी बहुत सारे चीफ कमिश्नर्स के प्रोविंस बनने की शुरुआत हुई, पर ये जितने भी प्रोविंस बन रहे थे इनको एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से ना देखते हुए सेंट्रलाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, क्योंकि 1850s के अंदर क्या वो लोकल राजा को वहाँ पे सत्ता में नहीं बिठा सकता था? बिठा सकता था, पर उसने नहीं बिठाया। क्यों नहीं बिठाया? क्योंकि उसका एम्पायर बनाने का सपना था। चीफ कमिश्नर के प्रोविंस बनाने से सीधा सीधा अपना कंट्रोल रख पाए और कलकत्ता से ही उन राज्यों का सर्जन और उन राज्यों का मैनेजमेंट हो पाए। इस बेसिस के रूप में डलहौजी ने एक ऐसी सिस्टम बनाई कि वहाँ की जो लोकल गवर्नर की सिस्टम थी उसको उड़ा दिया गया। भारत में देखोगे तो बॉम्बे एक प्रोविंस था, बॉम्बे का एक गवर्नर हुआ करता था, उसके ऊपर गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया आता था। बॉम्बे के प्रोविंस की खुद की लोकल काउंसिल हुआ करती थी। ग्रेजुअली कुछ सालों के बाद ये काउंसिल के अंदर हमें ये भी देखने को मिलेगा कि इंडियन मेंबर्स की अपॉइंटमेंट होने की शुरुआत हुई और इसके थ्रू थोड़ा बहुत रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की शुरुआत होती है। बॉम्बे में हुआ, मद्रास में हुआ, बंगाल में हुआ, नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस में हुआ, बहुत सारे राज्यों के अंदर होता है। पर डलहौजी के कार्यकाल में हमें यह देखने को मिलता है कि उसने नए राज्यों का एनेक्सेशन करने के बाद उनको चीफ कमिश्नर्स प्रोविंस में कन्वर्ट कर दिया और सीधे अपने अंडर में ले लिया। बीच में कोई आएगा ही नहीं, कोई रेगुलेशन ही नहीं है। तो ऊपर से governor general of India local provincial commissioner को फोन करता, चीफ कमिश्नर को, हाँ भाई क्या चल रहा है तुम्हारे स्टेट के अंदर, हाँ मैं बैठा हूँ यहाँ पे सर, ठीक है। तो तुम क्या प्रूव कर रहे हो दोस्तों? What you are trying to prove? You are trying to prove in a sense कि भाई आपने एक आधुनिक व्यवस्था बनाई है, ये तो सेंट्रलाइजेशन की सिस्टम थी, non representative form of government आपने क्रिएट किया है, non democratic form of administrative system बनाया है।
तो उसको क्या आधुनिक भारत का निर्माण के रूप में देखेंगे? बिल्कुल नहीं। ये डलहौजी उस पीरियड में गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था और पूरे भारत का मेंटेनेंस देखना था उसको, ऑपरेशंस देखने थे, और बंगाल का भी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के रूप में था, क्योंकि बंगाल तो उसके अंडर में ही आता था। अब प्रैक्टिकली देखा जाए तो Dalhousie should have administered Bengal along with the governor general of India, क्योंकि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को ही गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया था। डलहौजी को यही करना चाहिए था ना कि भाई मैं तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल से ही गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना हूँ। 1833 में चार्टर एक्ट के बाद यही हुआ था। तो ये कह रहा है कि ये गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के रूप में अब मैं थोड़ी काम करूंगा, ये चिंदी काम है, छोटा काम है, और ये छोटा काम है तो बंगाल के अंदर एक लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट की अपॉइंटमेंट कर देता हूँ, और जो day to day working of Bengal है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर देखेगा, बाकी सब कुछ ऊपर भारत का मसला मैं देखूंगा। अरे वाह बाबू, you have the responsibility of Bengal, then you should also perform the duties no matter how small or big it is. अगर तुम्हारे पास ये ड्यूटी है, तुम्हारे एक्ट के अंदर लिखी गई है, 1833 के चार्टर एक्ट में भी लिखा गया है कि governor general of Bengal is upgraded to the position of governor of India provided he shall be working concurrently for the welfare and betterment of the people of Bengal. तुमने यहां पे पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसको दे दिया लेफ्टिनेंट गवर्नर को कि भाई तू चला, उसी का ही फोल्डर था, उसी के ही नीचे आता था। ये क्या आधुनिकता की निशानी है? डेलीगेशन ऑफ वर्क क्रिएट करना और एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जब आप इंपॉर्टेंट पोजीशंस के ऊपर बैठे हो, जो कैपिटल वाला रीजन है, आप ये क्या कराने की कोशिश कर रहे थे? ये चीज कहीं ना कहीं आधुनिक भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप समझने की कोशिश करिए तो नहीं दर्शाती है ना सर, ठीक है ना, समझे। तो इस बेसिस के रूप में भी हम देखेंगे कि इसके एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस कोई भी आधुनिकता की निशानी को नहीं दर्शाते। तो क्या आप अभी भी मानते हो कि डलहौजी एक आधुनिक भारत का निर्माता था? छोड़ दो वो चीज को। डलहौजी के द्वारा भारत के अंदर मिलिट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी क्या उसने बड़ा उखाड़ दिया कि जिसको ब्रिटिश ऑथर्स और कुछ कुछ इंडियन ऑथर्स भी ये कहते हैं कि भाई डलहौजी ने आधुनिक सेना का निर्माण कराया। सेना के दृष्टिकोण से देखते हैं और मिलिट्री पर्सपेक्टिव से समझने की कोशिश करते हैं डलहौजी के द्वारा लिए गए जो एक्शंस को, तो हमें देखने को मिल रहा है कि डलहौजी ने सबसे पहला काम जो किया वो है shifting of headquarters. And by shifting the headquarters from Bengal Calcutta of the army, Eastern Army unit to Meerut, उसने आधुनिकता का फाउंडेशन किया। मेरठ वही जगह है, अगर आपको ना पता हो, जो डलहौजी के जाने के एक साल के बाद विद्रोह करता है, टेंथ मई 1857।
मेरठ के अंदर ही नाइन्थ नेटिव इन्फेंट्री के कुछ जवानों ने विद्रोह कर दिया, द रिवोल्ट ऑफ 1857। तो आधुनिक भारत के निर्माता के साथ अगर कोई जगह के रूप में आर्मी यूनिट की शिफ्ट करने की बात आएगी या हेडक्वार्टर्स की बात आएगी तो जरूर से हम लोग कहेंगे कि डलहौजी उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल था। सर आप समझिए कि डलहौजी ने आधुनिकता के दृष्टिकोण से एक कैपिटल आर्मी के यूनिट का एक शिफ्टिंग किया हेडक्वार्टर्स का, उसमें कौन सी नवीनता डाली? इसको तुम नवीन कहते हो। आर्मी का मूवमेंट और आर्मी के यूनिट्स की लोकेशंस मूव करना तो बहुत स्वाभाविक है, जरूरत पड़ने के ऊपर आप चेंज करते हो सर। ओके, अगर वो आधुनिक भारत का निर्माता था तो ब्रिटिश आर्मी के अंदर इंडियन सोल्जर्स की संख्या क्यों कम करने की बात की गई डलहौजी के द्वारा, और क्यों यह कहा गया कि हमें यूरोपियन सोल्जर्स की संख्या बढ़ानी चाहिए? अगर आधुनिक भारत का निर्माता होता तो he could have created job opportunities for the Indians. Dalhousie जाते जाते एक ड्राफ्ट प्रपोजल तैयार करके गया था और ये प्रपोजल के अंदर उसने अपनी सरकार, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सदस्यों को यह लिख के दिया कि भारतीय सैनिकों की संख्या घटाइए, विद्रोह होने की शक्यता है, हुआ भी सही, और यूरोपियंस की संख्या बढ़ाइए। अगर डलहौजी ये लिख के जा रहा है तो तुम्हें ये लग रहा है कि भारत की आधुनिक भारत का निर्माण किया गया इस बेसिस के रूप में कि भारत के अंदर जो फॉल्ट लाइंस थे वो एक्सप्लोइट किए जाते हैं। ये वही डलहौजी है जिसके कार्यकाल के अंदर मिलिट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से मार्शियल फोर्सेस का उपयोग करने की बात होने की शुरुआत हो गई और कहा गया कि कुछ कुछ कम्युनिटीज, कुछ कुछ रेसेस ऐसी है जिनको हमको मार्शियल का स्टेटस देना चाहिए। खैर डलहौजी ने डाला नहीं था, फिर कैनिंग लेके आया, गोरखास के लिए किया, राजपूत के लिए किया, सिखों के लिए किया गया, और जिन जिन लोगों ने विद्रोह किया उन सबको कह दिया गया कि ये तो नॉन मार्शियल है, ये तो कोई काम के नहीं है, वो है ना, बेसिकली इनको हटा दिया जाए। तो इस बेसिस के रूप में आप ये मानते हो कि डलहौजी के कार्यकाल के अंदर जो भी एक्शंस किए गए मिलिट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से वो आधुनिकता को दर्शाते हैं? नहीं, ये इंडिया की सोसाइटी के सोशल फॉल्ट लाइंस का एक्सप्लोइटेशन था। आधुनिकता उसे होती जब भारत के लिए जॉब्स क्रिएट की जाती। आधुनिकता तब होती जब भारतीय सैनिकों को इक्वल पेमेंट और equal salary, equal rank, equal status दिया जाता इन द ब्रिटिश आर्मी। कुछ ना कुछ नहीं हुआ डलहौजी के कार्यकाल के अंदर, और कहा गया कि डलहौजी के कार्यकाल के अंदर आधुनिक भारत का निर्माण हुआ। ये डलहौजी को बहुत सारे ऑथर्स लिखते हैं कि डलहौजी के कार्यकाल में भारतीय समाज के अंदर में और भारतीय शिक्षा व्यवस्था में भी बहुत बड़ा बदलाव हुआ। And there is a good number of authors who mentions वाह, डलहौजी के समय पे एजुकेशन का डेवलपमेंट हुआ। वुड्स डिस्पैच आया 1854 में। डलहौजी के समय पे विडो रीमैरिज एक्ट ड्राफ्ट किया गया। डलहौजी के समय पे ही दो बातें तो लिखी गई, पर तीसरी बात बहुत सारे ऑथर्स लिखना भूल गए कि रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट जैसा कानून भी पास किया गया। बताता हूं कि इनकी कहानी क्या है। लोग कहते हैं कि Dalhousie is known as the maker of modern India. हाँ, एजुकेशन के अंदर आधुनिक शिक्षा का फाउंडेशन रखा गया। कैसे रखा गया? वुड्स डिस्पैच के द्वारा। और वुड्स डिस्पैच के अंदर क्या लिखा गया कि भारतीय लोगों को प्राइमरी एजुकेशन जो है वो कैसे देना है, वर्नाक्यूलर लैंग्वेज के अंदर, और हायर एजुकेशन जो है वो कैसे देना है, इंग्लिश के अंदर। अब ये क्यों लिखा गया था? क्यों ब्रिटेन का बोर्ड ऑफ कंट्रोल का प्रेसिडेंट डलहौजी को लेटर लिख के बोल रहा है कि भाई भारत के लोगों को शिक्षा के अंदर व्यवस्था बदल दे? उसका कारण था, कारण ये था कि ईस्ट इंडिया कंपनी को समझ में आ गया था कि एक लॉयल इंडियन का बेस बनाना पड़ेगा, और ये लॉयल इंडियन का बेस तभी बन सकता है जब भारत के लोगों को उन्हीं की भाषा के अंदर शिक्षा दे और उनको ग्रेजुअली एक लॉयल कंज्यूमर के रूप में और ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर कहीं ना कहीं एक लोअर डिवीजन क्लर्क के रूप में हायर कर पाए, सो दैट ब्रिटिश रूल का फाउंडेशन हो पाए। आधुनिक शिक्षा भारत में कभी अंग्रेजों ने हमको दी ही नहीं है। अगर दी भी है तो वो अंग्रेजी शिक्षा दी है। हमारी शिक्षा में कभी भी वोकेशनल एजुकेशन हमें दिया नहीं, जो स्किल बेस्ड एजुकेशन है। वही स्किल बेस्ड एजुकेशन जिसको एक्वायर करके हम भविष्य के अंदर ब्रिटिश को चैलेंज कर दे, तो वो चीज तो इनको पसंद नहीं थी। और इस बेसिस के रूप में प्लान किया गया कि भारत में आधुनिक शिक्षा का फाउंडेशन रखा जाएगा by mixed language policy. Under the mixed language policy Indians will be taught, Indians will be taught certain things. They will be taught in primary education in their own language, है ना। अणु परमाणु से एटम मॉलिक्यूल बन गया, रेखा किरण से लाइन एंड रे बन जाएगी, ऐसा सोचा गया और कहा कि हम शिक्षा देंगे। ऑब्जेक्टिव क्या था कि भारत के लोगों को एक कंज्यूमर बनाया जाए, एक फेवरेबल पोजीशन में लाया जाए जो ब्रिटिश रूल का बेसिकली सपोर्ट करे। एक ऐसे लोग क्रिएट हो जिन्हें history के अंदर वेग्स कहा गया है, वेस्टर्न एजुकेटेड जेंटलमैन कहा गया है, और जेंटल वुमेन भी आती है बाय द वे. कभी मेरे प्लस क्लासेस के अंदर आइएगा, I will be talking about कि ये जेंटलमैन और जेंटल वुमेन की कहानी कहाँ से चलती है।
तो डलहौजी के कार्यकाल के अंदर यह कहा गया कि भाई देखिए कि हमने ना तो भारत को अंदर एक शिक्षा व्यवस्था दी और ये शिक्षा व्यवस्था के थ्रू भारत के अंदर एक बहुत बड़ा चेंज आया। ये चेंज में यह भी कहा गया कि डलहौजी के समय पे ही भारत में यूनिवर्सिटी एजुकेशन की फाउंडेशन होती है। खैर यूनिवर्सिटी तीन जगह के ऊपर खुली सर, बॉम्बे में खुली, मद्रास में खुली, कलकत्ता में खुली, after Dalhousie left in 1857। But वो खुलने से परिणाम क्या हुआ? क्या भारतीयों को इसका लाभ हुआ? ये संस्था बनाने का उद्देश्य कुछ और था, और जब संस्था बनाने का उद्देश्य कुछ और था तो आप कैसे माने कि डलहौजी ने ही आधुनिक भारत का निर्माण किया? आप अंग्रेजी भाषा को प्राधान्य दे रहे थे, आप वेस्टर्न थॉट्स भारत के ऊपर इंप्लीमेंट कर रहे थे, आप इंडिया का वेस्टर्नाइजेशन चाहते थे, और हम ये मानेंगे कि आप आधुनिक भारत का निर्माता हो? आप तो भारत को कॉलोनी बनाने के लिए तुले थे बाबू। You were hell-bent to become to, to make India into a systematic colony through which you can subvert the mind of the common, common Indian. आप एक ऐसी सिस्टम बनाने की कोशिश कर रहे हो जहां कॉमन मैन की ब्रेन वॉश किया जाए, उसके ऊपर पूरा डोमिनेशन एस्टेब्लिश किया। तो कैसे मानेंगे कि डलहौजी आधुनिक भारत का निर्माता था? यही डलहौजी के पॉइंट ऑफ व्यू से जब और भी देखते हैं तो लोग कहते हैं कि देखो भाई साहब, डलहौजी ने भारत की सोसाइटी के अंदर कितना बड़ा काम किया और उसने विडो रीमैरिज को जो कानून है उसको ड्राफ्ट करने में मदद की। अच्छी बात है, विडो रीमैरिज एक्ट 1856 में आया, उसका ड्राफ्ट जो था पहला ईश्वर चंद्र विद्यासागर के साथ मिलके किसी ने किया था तो डलहौजी ने किया था। विधवाओं के पुनर्विवाह का लिए जो कानूनी प्रावधान जो था वो डलहौजी ने किया। अच्छी बात है, good sign, Dalhousie was definitely modernist. अच्छा, इसको इंप्लीमेंट कराने के लिए आपने क्या किया? नहीं पता। भारत के अंदर उस पीरियड में जाति प्रथा थी, जाति प्रथा को लेके भेदभाव हो रहा था, उसको लेके आपने कुछ करेक्टिव एक्शन लिए? नहीं पता। भारत की समाज व्यवस्था और भारत की धर्म व्यवस्था के साथ धर्म के अंदर खास करके रिलीजियस ट्रेडिशंस के अंदर बहुत सारी सुपरस्टिशंस थी, बहुत सारी अंधश्रद्धा थी, ब्लाइंड फेथ हुआ करता था, उसको लेके क्या एक्शंस लिया? नहीं पता। तो on the guise of a single act which says कि हमने विडो रीमैरिज ड्राफ्ट किया, ये लागू तो कैनिंग ने किया, फिर drafting was done by Dalhousie, it was never implemented by Dalhousie. The implementation took place in the period of Lord Canning in 1856. उसको लेके इतनी हुला बोलो, ओ डलहौजी डलहौजी डलहौजी, आधुनिक भारत का निर्माता डलहौजी। कहाँ का लॉजिक है भाई? कहाँ का लॉजिक है कि इसको हम ये मानेंगे कि ये डलहौजी अरे सच्ची में भारत का निर्माता निकल के आया? अरे क्या बात है, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। बाकी सारे सामाजिक मुद्दे नहीं दिखे।
क्या चाइल्ड मैरिज नहीं दिखा? क्या पॉलीगेमी नहीं दिखा? स्त्रियों के ऊपर शोषण हो रहा था नहीं दिखा? तुम्हारे ब्रिटिश ऑफिशियल्स इंडियन वुमेन के साथ किस प्रकार का बर्ताव कर रहे थे वो नहीं दिखा? और तुम ऐसे मुद्दे, अच्छी बात है, पर बाकी सारे मुद्दे को भी अब भूल गए ना बाबू। अरे इसको दिखाने के बाद तुमने जिस प्रकार के अंदर से भारत में रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट पास करवाया, उसकी तो बात ही करना भूल गए। बोले ये क्या है 1850 में लेके आए थे आप, आप ये कानून लेके आए और कानून के थ्रू क्या कहा कि Christian converts are allowed to have their ancestral property share, कि व्यक्ति क्रिश्चियनिटी के अंदर अगर कन्वर्ट करता है, इसको कास्ट रिमूवल डिसेबिलिटीज एक्ट भी कहते हैं, कि भाई जाति प्रथा या बेसिकली भारतीय समाज के अंदर अगर कोई व्यक्ति क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो रहा है तो उसको एट टाइम्स सोसाइटी डिस्कार्ड कर देती थी, एट टाइम्स उसको सोसाइटी, हमें देखने को मिल रहा है कि एक प्रकार से स्वीकारती नहीं थी और कहती थी कि भाई देखो तुम अपने रूट्स को भूल गए हो तो हम कैसे माने। आपने उस व्यक्ति को अपने संपत्ति का अधिकार दिया, चलो दिया तो दिया, पर उसका मतलब तो यही हुआ कि आप इसके थ्रू कन्वर्जन को बढ़ावा दे रहे थे ना सर। और आप चाहते थे कि इंडिया एक एंग्लिसाइज्ड नेशन के रूप में बन के आए, अंग्रेजीमय देश बन के आए, और इसके लिए ही आपने रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट पास किया। लैक्स लॉकी एक्ट कहते थे इसको। ये एक्ट के द्वारा भरपूर मात्रा में मिशनरियों को बढ़ावा दिया गया और कहा गया कि आप जाइए, हम आपको स्टेट प्रोटेक्शन दे रहे हैं, आप चाहो इतने लोगों का कन्वर्जन करो भारत के अंदर, the state is there to support you out. ये कहाँ का लॉजिक था भाई? इसके थ्रू आपने भारतीय समाज के अंदर जो फॉल्ट लाइन थी उसको एक्सप्लॉइट किया और अपने लाभ के लिए किया। इसमें कहाँ की आधुनिकता है? व्यक्ति को अपने रूट से आप मिटा देते हो और तुम कह रहे हो कि हम, हम तुम्हें एंग्लिसाइज बना देंगे। क्या ये आधुनिकता की निशानी है? हमें तो नहीं लगता है ये आधुनिकता की निशानी है। सामाजिक मुद्दों के ऊपर डलहौजी के बारे में देखोगे तो आपको ये देखने को मिलेगा। खैर, यही डलहौजी के लिए काफी लोगों ने कहा कि भाई डलहौजी तो चैंपियन था भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर का, और कहा गया कि भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलवेज का निर्माण डलहौजी के द्वारा किया गया। वाह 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 वाह। भारत के अंदर पोस्टल डेवलपमेंट का जो फाउंडेशन है आधुनिक पोस्ट का डलहौजी के समय पे हुआ। वाह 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 वाह। ये डलहौजी ही था जिसके समय पे टेलीग्राफ का यूज होने की शुरुआत हुई। वाह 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 वाह। ये डलहौजी था जहां पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट की शुरुआत हुई। वाह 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 वाह। और ये डलहौजी था जिसके अंदर ये कहा गया कि भारत के पोर्ट्स का विकास किया। वाह, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। और मान लिया गया कि आधुनिकता का सर्जन किया गया। कोई क्यों नहीं कहता है कि ये रेलवे का सर्जन एक ड्रेन ऑफ वेल्थ का निशानी था?
क्योंकि डलहौजी ने भारत के अंदर ये रेलवेज के लिए गारंटी लागू की थी। एक ऐसी गारंटी सिस्टम जहाँ इन्वेस्टर्स को कहा गया कि तुम पैसा रोको भारत के अंदर, रेलवे के अंदर, मैं तुम्हें अश्योर टेन परसेंट का गारंटी दे रहा हूँ। कौन सी सरकार आज की तारीख में इन्वेस्टर को यह कहती है छाती ठोक के कि मुझे दस परसेंट मैं तुम्हें वापिस रिटर्न करूँगा गारंटी के साथ, तुम्हारा दस साल में पैसा रिकवर हो जाएगा, हज़ारों करोड़ का प्रोजेक्ट डालो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। ये डलहौजी करके जा रहा है। ब्रिटेन में 100 किलोमीटर की रेलवे की पटरी का खर्चा अगर लाख रुपए आ रहा था उस दौर के अंदर, तो भारत में उसका खर्चा 10 लाख रुपए कर दिया गया। इन्फ्लेटेड कॉस्ट। क्यों इन्फ्लेटेड कॉस्ट? क्योंकि वहाँ की इकोनॉमी को फ़ायदा कराना है। ये रेलवेज ने भारत में स्ट्रेटेजिक डेप्थ बनाई और स्ट्रेटेजिक डेप्थ बनाने के बाद भारत की डी इंडस्ट्रियलाइजेशन की गई। रेलवेज भारतीय सामानों को खत्म करती गई और विदेश के सामानों को भारत के बाजारों में घुसाती रही। भारत से कच्चा माल, भारत का जो भी उपज थी वो सब बाहर एक्सपोर्ट करती रही। ये रेलवे ही थी जिसके कारण भारत के अंदर फमाइन आए, बहुत सारे अकाल पड़े, क्योंकि भारत के जो अनाज थे वो सब बाहर भेज दिए गए। क्या इसको तुम आधुनिकता की निशानी मानते हो? ये रेलवेज के थ्रू जब लैंड एक्विजिशन होता था तो क्या किसानों को इसका कंपनसेशन मिलता था? बिल्कुल नहीं मिलता था। क्या इसको तुम आधुनिकता की निशानी मानते हो? Railways were a tool for colonial exploitation of this country. No doubt they were established during the reign of Dalhousie, but they didn't serve for the welfare of the Indian masses. It didn't made India into a modern state. They were here to serve the interest and they were here to fulfill the aims and ambitions of the British Empire in India. Dalhousie ने किया तो ज़रूर से। क्यों गारंटी दी तुमने रेलवेज को? क्यों गारंटी दी? कौन सी सरकार आज की तारीख में रेलवे में गारंटी देती है इन्वेस्टमेंट करो पैसा वापस देंगे हम तुमको? Gives the guarantee my friend. किस बात की गारंटी? रेलवेज दे रही है, सरकार दे रही है, क्या बात है। कहा गया कि भारत के अंदर पोस्ट बनाएँगे, यूनिफॉर्म पोस्टल पॉलिसी लागू कर दी, 1854 का पोस्ट ऑफ़िस एक्ट पास कर दिया। अरे कोई लॉजिक है इस बात का? बॉम्बे से कलकत्ता अगर लेटर भेजना है और बॉम्बे से थाने लेटर भेजना है, दोनों का अगर आप सेम वैल्यू लोगे तो कहाँ की लॉजिक है, कहाँ की रैशनैलिटी? क्या आधुनिक भारत रैशनैलिटी आधारित नहीं होता है ऐसा? या आधुनिक भारत के अंदर आप ये कह रहे थे कि भाई देखिए हम तो यूनिफॉर्म पोस्टल एक्ट लेके आए हैं, जहाँ पूरे भारत के अंदर एक स्टैंप सिस्टम लेके आए। स्टैंप सिस्टम लेके तो आए, पर पोस्ट ऑफ़िस के अंदर ये जो स्टैंप लगाने का जो लाभ था, ये स्टैंप के अंदर के जो चार्जेस थे वो किसको मिलते थे? सरकार को मिलते थे या भारत के लोगों को मिलते थे? क्या ये पैसा जो स्टैंप के अंदर लगता था, रेलवे की टिकट में लगता था, क्या भारत में रहता था या इंग्लैंड चला जाता था?
इसके पीछे की किसी ने लॉजिक्स ढूंढी है कि नहीं ढूंढी है? क्या इस दृष्टिकोण से हम ये मानते हैं कि भाई भारत के अंदर ये जो पोस्टल सिस्टम का डेवलपमेंट करना ये बड़ा तुरमखा वाली बात थी? अरे मिडिवल इंडिया में भी देखने को मिलता है रिले रेसा सेवा मोहम्मद बिन तुगलक के समय पे। उसके भी पहले हमें दूत सिस्टम मिलती थी जो पोस्टल का भी काम करते थे in the medieval era and we can say in the ancient era as well. तो इस प्रकार की व्यवस्था का सर्जन करके डलहौजी ये कह रहा था कि मैंने निर्माण किया तो कोई लॉजिक नहीं है। टेलीग्राफ आपने बनाया, नो डाउट भारत के अंदर इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ का सर्जन किया गया over a period of time and we will see कि फिर मॉर्स कोड आया। मॉर्स कोड से पहले वी विल सी कि एक प्रोफेसर से शॉन ओनेरी कलकत्ता की यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे, उनका आपने कोड डाल दिया, पर ये तो आपने खुद के पर्सनल इंटरेस्ट के लिए था ना सर। क्या आपने ये टेलीग्राफ लाइंस का उपयोग भारतीयों के लिए किया? ये टेलीग्राफ लाइंस का उपयोग आपने रिवोल्ट को सप्रेस करने के लिए किया गया? क्या टेलीग्राफ लाइन का उपयोग आपने इस दृष्टिकोण से किया कि भारत के अंदर कम्युनिकेशन सिस्टम एक ऐसी क्रिएट की जाए जिसके थ्रू ब्रिटिश के इंटरेस्ट को नुकसान ना हो? तो इस बेसिस के रूप में आप ये कह रहे हो कि भाई आपके द्वारा बहुत बड़ा बदलाव हुआ, तो बदलाव कहाँ का लॉजिक दर्शाता है? मुझे तो नहीं दर्शा रहा। आप जो कर रहे थे वो अपने इंटरेस्ट के लिए कर रहे थे, अपने साम्राज्यवादी एम्बिशंस को फुलफिल करने कर रहे थे। You are doing it, you are creating infrastructure, you are creating bodies, you are taking actions, but you are doing it not for India, you are doing it for your own self, because you want to embark yourself in this glorified image. आपको दिखाना था देखो मैं बाकी सारे गवर्नर्स की तरह नहीं हूं। आपको ब्रिटिश कंपनी के और ब्रिटिश साम्राज्य के रूट्स को और मजबूत करना था भारत के अंदर, और इस दृष्टिकोण से आपने भारत के अंदर रिफॉर्म किए। ये रिफॉर्म भी कहीं ना कहीं आधुनिकता को तो नहीं दर्शाते हैं। आपने भारत के अंदर सेपरेट डिपार्टमेंट बनाया, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, और ये पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट ने भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग किया, रोड्स बनाने की शुरुआत की, कैनल्स बनाने की शुरुआत की, ब्रिजेस बनाने की शुरुआत की, और भारत के अंदर इंफॉर्मेशन और खास करके कम्युनिकेशन नेटवर्क को स्ट्रॉन्ग किया। ऑथर्स लिखते हैं कि इसने जीटी रोड बनाया। जीटी रोड डलहौजी ने नहीं बनाया दोस्तों। कलकत्ता से सोनारगांव से शुरू हुआ जो रोड पेशावर के ऊपर तक जाता है, समरकंद तक जाता था, वो डलहौजी ने थोड़ी बनाया था। जीटी रोड चंद्रगुप्त मौर्य और उनसे भी पहले से एग्जिस्ट करता है उत्तर पथ के रूप से। उत्तर पथ वही रास्ता है जो भारत के अंदर right from the later Vedic period, that is the transition to the Mahajanapadas, निकल के आ रहा था and going up till the north west part of the country.
ये वो रास्ता है जिसको चंद्रगुप्त मौर्य ने बनाया और इसके बारे में मेगास्थनीस ने अपनी किताब इंडिका के अंदर लिखा है। और मेगास्थनीस लिखता है कि यहाँ पे माइलस्टोन्स लगाए हुए हैं हर दो दो किलोमीटर पे कि कितना किलोमीटर आगे पाटलिपुत्र आएगा और यहाँ से कितना किलोमीटर आगे कांधार जा रहा है। क्या इस तरह के रास्ते को लिपापोती करके अपने तख्ती लगा देना, आप ये मानते हो कि आपने रोड्स बनाए? अरे आपने बना बना के कितने किलोमीटर के रोड बना दिए? क्या आपने कैनल्स बनाई? ये कैनल्स के इरिगेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भारत के कॉमन मैन की खेती को कोई लाभ करके गई सर? आपने जो इरिगेशन की कैनल्स बनाई वो खाली इमीडिएट कंसर्न में थी, आपको यमुना के आजू बाजू वाले रीजन से रेवेन्यू कमाना था इसके लिए। अगर आप आधुनिक भारत के निर्माता होते तो भारत के अंदर आपके जाने के 20 साल के बाद तात्कालिक रूप में क्यों इतना बड़ा अकाल पड़ा? The famine of 1876 that took place in the tenure of Lord Lytton decimated around 10 million of population. अगर आप आधुनिक भारत के निर्माता होते तो आपने तो नेटवर्क ऑफ कैनाल इरिगेशन बना के गए होते और बारिश नहीं आती, क्रॉप फेलियर नहीं होता, क्योंकि पानी होता तुम्हारे पास। तुम क्या पानी की व्यवस्था और पानी का संपादन करके गए थे किसानों के लिए? तुम्हारे समय के दौरान बाबू बहुत बड़ा किसानों को लिए शोषण हुआ और ये शोषण में तुम्हारे ऊपर आरोप लगे कि तुम्हारे ही ऑफिशियल्स अपने ही किसानों को परेशान कर रहे हैं। The Madras Torture Commission report had to be established during the tenure of Dalhousie. 1855 की बात है भाई। तुम्हारे ही कार्यकाल के अंदर रैयतवारी जैसे सिस्टम को जब तुम्हारे प्रीडिसेसर्स लागू करके गए थे, वो सिस्टम को तुम ढंग से नहीं चला पाए और तुम्हारे ही किसानों, तुम्हारे ही किसानों के ऊपर तुम्हारे ही लोगों ने शोषण किया, भारतीय किसानों के ऊपर। तुम ये कह रहे हो कि इसने इरिगेशन सिस्टम बनाई और कैनाल सिस्टम बनाई। 200 किलोमीटर की कैनाल नेटवर्क बनाना कैनाल सिस्टम नहीं होती है दोस्तों। और ये भी बनाई गई थी फॉर कमर्शियल एग्रीकल्चर। भारत के अंदर जो सिंचाई की व्यवस्था का विकास करना था उनको उससे रेवेन्यू आ रही थी, इसके लिए ब्रिजेस बनाए गए थे, उसके पीछे का भी इंटेंशन यही था। इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, पीडब्ल्यूडी सेपरेट डिपार्टमेंट क्रिएट किया out of military board, that was not new. ऐसे बोर्ड तो वैदिक पीरियड, वैदिक पीरियड के बाद हम क्यों मौर्य पीरियड तक निकलते आ रहे हैं। आप ये कह रहे हो कि इसने ये डेवलपमेंट किया, ये तो छोड़ दीजिए, इसने पोर्ट्स को ओपन कर दिया, कराची के पोर्ट्स को ओपन कर दिया, बॉम्बे के पोर्ट को ओपन कर दिया, कलकत्ता का पोर्ट को फिर से रीडेवलप किया गया और पूरी इंडियन इकोनॉमी को ग्लोबलाइज कर दिया गया। एक ऐसी इकोनॉमी जो ऑलरेडी कॉलोनियल रूल के अंडर में है, उसको ग्लोबलाइज करके तुम आधुनिकता की तरफ लेके जाओगे और कॉलोनी बनने में मजबूर करोगे। जितने भारतीय पोर्ट्स का मॉडर्नाइजेशन हुआ या सो कॉल्ड ओपनिंग हुआ, इन सब का परिणाम यह होता है कि भारत की इकोनॉमी के ऊपर विदेश का सामान को डंपिंग कर दिया गया, क्योंकि पोर्ट्स खुलने का परिणाम ही यह था।
कि विदेश का सामान भर भर के भारत के बाजारों में घुस गया। ये पोर्ट्स को डेवलप किया गया था to transform India into full fledged colony. ये पोर्ट्स खाली ऐसे पोर्ट्स और पोर्ट्स के कारण ऐसा नहीं हुआ कि इंडिया इंडिया की वर्ल्ड की टॉप टेन इकोनॉमी हो आ गया। कहा गया ओ, आधुनिक भारत का निर्माण किया, आधुनिक भारत। बंदरगाह का विकास तो लोथल के अंदर भी हो चुका है। देखना था ना व्यापार, तब आपको पता चलता कि लोथल के अंदर कितना बैलेंस ऑफ ट्रेड था। ये पोर्ट्स के ओपनिंग करने से भारत का जो पूरा का पूरा बैलेंस ऑफ ट्रेड था और नेगेटिव चला गया और भारत के एक्सपोर्ट्स जीरो हो गए या रॉ मटेरियल के रूप में बढ़ गए, और भारत के इंपोर्ट्स आप देखोगे तो भर भर के आने की शुरुआत हुई और भारत से ड्रेन ऑफ वेल्थ होता है। इंग्लैंड का कच्चा माल इंग्लैंड से फिनिश गुड्स भारत की तरफ आते हैं, इंग्लैंड के अंदर से मैन एंड मटेरियल भारत की तरफ आता है, ब्रिटिश ओरिजिन और यूरोपियन ओरिजिन नागरिक भारत में आके सेटल करेंगे और भारत का शोषण करेंगे। और इन परिस्थितियों में आप ये कहते हो कि आधुनिक भारत का निर्माण में डलहौजी ने योगदान दिया। पोर्ट्स का मॉडर्नाइजेशन एक शैम था, पीडब्ल्यूडी का क्रिएशन एक शैम था, रेलवेज का क्रिएशन एक बहुत बड़ा नाटक था, टेलीग्राफ और पोस्ट क्रिएशन करना अपने खुद के लाभ के लिए किया गया। भारत के अंदर मुगल साम्राज्य को नेस्त नाबूद करने वाला व्यक्ति कोई और नहीं था, डलहौजी था, जिसने बहादुर शाह जफर को कह दिया था कि आज के बाद तुम आखिर के राजा हो जिनको मुगल साम्राज्य के रूप में मैं राजा का दर्जा दे रहा हूं, और तुम्हारे बाद कोई भी व्यक्ति मुगल ओरिजिन का होगा लाल किले में नहीं रहेगा। He abolished the Indian monarchy but he never brought democracy in India. आप जिसे आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में मानते हो वो व्यक्ति कभी भी डेमोक्रेसी लाया ही नहीं। वो खाली और खाली भारत के रजवाड़ों को, मोनार्की को अबोलिश करता रहा और इस आधार के ऊपर करता रहा क्योंकि उसकी इंपीरियल थॉट्स जो है, उसकी साम्राज्यवादी विचार जो है वो लागू कर पाए और अपना एक साम्राज्य बना पाए। ब्रिटिश इतिहास की जब कथनी लिखी जाए तो सबसे पहला नाम डलहौजी का है। और इसी के कारण जब ये महाशय गए भारत से, जब ये गए भारत से, तात्कालिक रूप में भारत में विद्रोह हो गया। वी एस स्मिथ जो ब्रिटिश हिस्टोरियन है, विंसेंट आर्थर स्मिथ जो ब्रिटिश हिस्टोरियन है, वो खुद लिखता है कि डलहौजी के द्वारा किए गए बहुत सारे रिफॉर्म्स कहीं ना कहीं बैकफायर हो गए। और उसका ये मानना है कि डलहौजी के द्वारा सो कॉल्ड जो रिफॉर्म्स हुए थे वो रिफॉर्म्स भारत के रजवाड़ों का एनेक्सेशन जिस तरह से होना, भारत के रजवाड़ों को कोई कंसीडर ना करना, भारत के कॉमन मैन का शोषण करना, इस दौर में देखिए कितना शोषण हुआ। नथिंग वाज हर्ड अबाउट, किसी ने सुना ही नहीं है इसको।
पूरी तरह से अपना पकड़ बनाने के चक्कर में जो व्यक्ति आता है और इतने सारे सेंसिटिव मुद्दों को जिस तरह से इसने अपने एम्बिशंस के थ्रू उसने क्वैश करने की कोशिश की है और सो कॉल्ड एक नक्शा बना के दिया है जहां हमें देखने को मिलता है कि वो नक्शा भी टिक भी नहीं पाया। क्यों नहीं टिक पाया? क्योंकि हमें ये देखने को मिला कि जो नक्शा उसने बनाने की कोशिश की थी वो 1857 में टूट गया और विद्रोह हुआ। तो क्या वो आधुनिक भारत के साथ जोड़ सकते हैं? मुझे नहीं लग रहा है कि डलहौजी के द्वारा किए गए जो कार्य है वो आधुनिक भारत के निर्माण के साथ कहीं ना कहीं जुड़े हैं सर, ठीक है ना, समझे। कॉन्क्वेस्ट, कंसोलिडेशन और डेवलपमेंट, तीन शब्द का उपयोग किया था डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने। मेरा तो वहां तक मानना है कि it was only conquest, it was unparalleled blunder and the consolidation over India by making an empire and with an idea of some kind of narcissism कि कुछ करना है मुझे अपने लिए सर, ठीक है, डेस्पोटिक वे के अंदर सत्ता के भूखे व्यक्ति के रूप में, उस दृष्टिकोण से डलहौजी को देखने की आवश्यकता है। खैर, इतिहास का एक ऐसा पहलू आज आपके सामने लाने की कोशिश की है तो शायद upsc के एग्जाम में काफी नैतिक आक्रोश क्रिएट करे, पर यही मुद्दों को जब आप शुगर कोट करके लिखोगे और फाइनल क्रिटिसिज्म में लिख दोगे तो हम मानते हैं कि डलहौजी आधुनिक भारत का निर्माण करता था। खैर, कभी एक और टॉपिक के साथ आएंगे और ये 2013 का प्रीवियस का क्वेश्चन upsc के द्वारा जो जीएस पेपर 1 के अंदर पूछा है, इसके अंदर कभी सोचिएगा कि क्या डलहौजी आधुनिक भारत का निर्माता था, राजकीय रूप से, सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से, या डलहौजी की कमियां हुआ करती थी कुछ कुछ प्रकार की। आज यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। कोई भी प्रकार की एथिकलिटी के बिना जिस व्यक्ति ने शासन किया हो, एक ऐसा व्यक्ति जो पूरी जिंदगी भर भारतीयों के प्रति पूर्वाग्रह यानी कि प्रिजुडाइसिस रखता हो, एक ऐसा व्यक्ति जो भारत के ऊपर अपने रूथलेस इंपीरियलिस्टिक एम्बिशंस को फुलफिल करने आया हो, और एक ऐसा व्यक्ति जिसके कारण भारत में एक अनरेस्ट क्रिएट किया गया और हजारों लाखों भारतीयों ने उसके जाने के बाद तात्कालिक रूप में उसमें भागीदारी ली, और इनमें से ज्यादातर पॉलिसीज को जब रिवॉल्ट ऑफ 1857 हुआ तो ब्रिटेन की मोनार्क ने विड्रॉ कर दिया। ये पॉलिसीज और एक्शंस कभी भी आधुनिकता के साथ नहीं जोड़ते हैं। बाकी नक्शे बनाने से आधुनिकता आती है तो हम मानते हैं चलो आधुनिकता आई। इंस्टीट्यूशन दो चार प्रकार के बनाने से आधुनिकता आती है तो हम मानते हैं आधुनिकता आई।
भारत के अंदर युद्ध करके, छल कपट करके, अपनी ट्रिक्स एंड टिप्स का उपयोग करके रजवाड़ों को एनेक्सेशन करना है, तो हो सकता है आधुनिकता होगी। मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि was Dalhousie truly a maker of modern India और नॉट। सर आज का session यहाँ पे ख़त्म करते हैं। मेरा नाम pratik nayak है, मैं history, आर्ट एंड कल्चर का एक विद्यार्थी हूँ, थोड़ा बहुत पढ़ा भी लेता हूँ, पिछले 10 साल से पढ़ा रहा हूँ। आशा करता हूँ कि आपको ये session बहुत अच्छा लगा। अच्छा लगा तो ज़रूर से, जैसा भी लगा आपको ज़रूर से मुझे कमेंट्स के अंदर फीडबैक दीजिएगा। तो ऐसा ही धागा खोलने के लिए नेक्स्ट टाइम मिलूंगा। अनअकैडमी के एप्लीकेशन के ऊपर जुड़िए, मैं यहाँ पे आपको लाइव history पढ़ाऊंगा, आपके लाइव डाउट्स लूंगा और मेरे साथ इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स आपको पढ़ाएंगे। ये कोड यूज करिएगा while taking subscription, PN live, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट देगा। अभी 50% डिस्काउंट अवेलेबल है, तो you can use this code and grab this opportunity. I will see you in the next session. Till then, keep studying, let's crack it. जय हिंद।